हेलो दोस्तों, मैं हूं deepak rajpal और Tutorials Class में आपका स्वागत है। आज के सेशन में हम बात करेंगे WordPress 5.5 के बारे में। इसको पब्लिकली रिलीज़ किया गया 11 अगस्त 2020 में। तो हम देखेंगे कौन-कौन से मेजर Features या चेंजेस इसमें इंट्रोड्यूस किए गए हैं। सो, अगर हम इसको स्क्रॉल अप करें स्क्रीन को तो लेज़ी लोडेड इमेजेस की जो सपोर्ट है वो ऐड कर दी गई है WordPress 5.5 से। और इसके अलावा WordPress में डिफ़ॉल्ट बिल्ट इन Sitemap भी ऐड किया गया है। सो हम इसको ट्राई भी करके देखेंगे। इसके अलावा Auto-Updates की सपोर्ट को ऐड कर दिया गया है WordPress में और अब आप WordPress में किसी भी प्लगइन को डायरेक्टली ZIP file अपलोड करके भी अपडेट कर सकते हैं। इसको भी हम चेक करेंगे। इसके अलावा Block patterns में कुछ चेंजेस हैं, Inline image editing की सपोर्ट को इनेबल किया गया है और इसके अलावा कुछ माइनर चेंजेस और इम्प्रूवमेंट्स हैं जो कि WordPress 5.5 में शिप किए गए हैं। सो, इनमें से कुछ मेजर चेंजेस को हम ट्राई करके देखेंगे हमारे एक WordPress इंस्टॉलेशन में। WordPress मेजर Features की जो ये लिस्ट है ये यहाँ पर कंपाइल की गई है tutorialclass.com में। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले हम देखते हैं auto updates for plugins and themes. तो हम जाएंगे WordPress के डैशबोर्ड में और यहाँ पर अगर हम अपीयरेंस में themes के सेक्शन में जाके किसी भी थीम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इनेबल Auto-Updates का लिंक यहाँ पर अवेलेबल है। अगर हम यहाँ से थीम के Auto-Updates को इनेबल कर लेंगे तो फ्यूचर में इस थीम से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स होंगे वो ऑटोमेटिकली पीछे से बैकग्राउंड में ही पुश कर दिए जाएंगे। सो, इसके बाद अगर हम बात करें Plugins की तो हम जाएंगे Plugins के सेक्शंस में और हम देखेंगे तो वहाँ पर भी हमें ऑटो अपडेट की फीचर यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पे एक ध्यान रखने वाली चीज़ ये है कि अगर आपकी थीम या प्लगइन में कुछ कस्टमाइजेशंस हैं या अगर आपने किसी भी तरह का कस्टमाइजेशन किया हुआ है जो कि नई थीम या प्लगइन के अपडेट से इम्पैक्ट हो सकता है तो हमें ऑटो अपडेट को इनेबल नहीं करना चाहिए। और अगर आप श्योर हैं कि आपकी जो लेटेस्ट थीम या फीचर या फंक्शनैलिटी है वो Plugins या किसी दूसरी थीम के ऑटोमेटिक अपडेट से इम्पैक्ट नहीं होगी तो आप इसको सेफली इनेबल कर सकते हैं। सो ऑटो अपडेट की फीचर के बाद अगर हम बात करें तो हम Plugins और Themes को मैनुअली अपलोड करके अपडेट कर सकते हैं। ये हम किस तरह से कर सकते हैं ये हम देखेंगे यहाँ पर। अगर हम देखें तो WP Super Cache plugin का जो अभी version यहाँ पे विजिबल है वो है 1.7.0। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो लेटेस्ट version यहाँ पे अवेलेबल है और हम चाहें तो यहाँ पे अपलोड नाउ पे क्लिक करके इसको अपडेट कर सकते हैं, बट जो दूसरी फीचर यहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई है वो इस तरह से काम करेगी। तो जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड न्यू प्लगइन पे और यहाँ पे let us suppose WP Super Cache का लेटेस्ट प्लगइन मैं यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ।
तो यहाँ पर प्लगइन्स के सेक्शन में अपलोड बटन पे क्लिक करने के बाद अगर मैं इस प्लगइन को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा या फिर अपलोड करूँगा और इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करूँगा तो मेरे सामने यहाँ पर एक स्क्रीन आ जाएगी जो कि मुझे यहाँ पे बताएगी कि आपने वो प्लगइन जो है वो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। आपका जो करंट प्लगइन है उसका version 1.7.0 है और जो प्लगइन आप अपलोड कर रहे हैं उसका version 1.7.1 है। तो यहाँ से आप प्लगइन्स को अपडेट कर सकते हैं डायरेक्टली और इवन अगर आप चाहें तो यहाँ से डाउनग्रेड भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे रिप्लेस करंट विद अपलोडेड और आपका जो प्लगइन है वो अपडेट हो जाएगा। नेक्स्ट मेजर चेंज की अगर हम बात करें तो Block patterns को इंट्रोड्यूस किया गया है। Block patterns जो हैं वो एक तरह से आपके प्री बिल्ट लेआउट्स हैं जो कि आपके डिफरेंट ब्लॉक्स को कंबाइन करके बनाए जाते हैं और न्यू block directory को भी इंट्रोड्यूस किया गया है जिसमें कि हम डिफरेंट ब्लॉक्स को सर्च कर सकते हैं। सो, जब हम किसी भी पोस्ट या पेज को एडिट करते हैं तो यहाँ पर हमें प्लस का आइकन दिखता है ब्लॉक ऐड करने के लिए। जब हम इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो हम देख सकते हैं ब्लॉक्स के अलावा यहाँ पर पैटर्न का ऑप्शन भी विजिबल है। जब हम Patterns पे क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कुछ प्री बिल्ट टेम्पलेट्स, कुछ प्री बिल्ट Patterns यहाँ पर अवेलेबल हैं। सो अगर हम चाहें तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल यहाँ पर मैं एक थ्री कॉलम डिज़ाइन को चूज़ करके ऐड करना चाहूँगा तो मैंने ये डिज़ाइन सेलेक्ट कर लिया है। सो इस तरह से आप प्री बिल्ट Patterns को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं WordPress built in site map के बारे में। WordPress Sitemap को टेस्ट करने के लिए आपको WordPress के फ्रंट एंड पे जाना है और वहाँ पर आपको लिखना है W P hyphen site map dot X M L. तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक बेसिक Sitemap आपको विजिबल हो जाएगा। अगर आपकी वेबसाइट में डिफ़ॉल्ट Sitemap विजिबल नहीं है तो कुछ सेटिंग्स हैं जिनको आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले सेटिंग्स के अंदर रीडिंग में अगर आपने यहाँ पर डिस्करेज किया हुआ है सर्च इंजन्स को तो आपको ये Sitemap नहीं दिखाई देगा। और दूसरा, अगर यहाँ पर आपकी परमालिंक की जो सेटिंग है वो बाय डिफ़ॉल्ट है तो भी आपको Sitemap जो है वो दिखाई नहीं देगा। दैट मीन्स कि यहाँ पर प्लेन के अलावा कोई भी दूसरी सेटिंग यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा रीज़न जिसकी वजह से Sitemap कभी-कभी नहीं दिखता वो हो सकता है कि आपने कोई ऐसा प्लगइन इनेबल किया हुआ है जो कि कन्फ्लिक्ट होने की वजह से WordPress के Sitemap को डिसेबल कर रहा है। इसके बाद हम बात करेंगे लेजी लोडेड इमेजेस के बारे में। सो, यहाँ पर अगर हम देखें तो WordPress की डॉक्यूमेंटेशन में हमें यहाँ पर एक पेज दिखाई देता है जिसमें ये मेंशन है कि ज़्यादातर वेबसाइट जो हैं उनमें 4.7 MB के अराउंड जो है वो इमेजेस होती हैं डेस्कटॉप एंड मोबाइल के लिए। सो, अगर हम बात करें तो इनमें से ज़्यादातर इमेजेस जो हैं वो बिलो द फोल्ड यानी कि जो विजिबल एरिया होता है फर्स्ट टाइम यूज़र के लिए उससे नीचे दिखाई देती हैं। सो, यहाँ पर लेजी लोडेड के पीछे जो लॉजिक है कि जब तक आपकी स्क्रीन यूज़र के विजिबल एरिया में नहीं आएगी तब तक वो इमेज लोड नहीं होगी। तो अगर हम इस पेज को स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि लोडिंग एट्रीब्यूट में दो तरह की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे दी गई हैं, eager and lazy. By default WordPress images को लोड करेगा लेजी एट्रीब्यूट वैल्यू के साथ।
बट अगर आप चाहें तो इसको डिसेबल कर सकते हैं। इसको डिसेबल करने के जो हैं वो दो मेथड हैं, या तो आप इमेज टैग के अंदर loading is equal to eager लिख सकते हैं। सो ईगर लिखने के बाद जो है WordPress की लेजी लोडिंग इनेबल नहीं होगी उस इमेज के लिए। दूसरा, अगर आप चाहें तो इस हुक से WordPress लेजी लोडिंग को डिसेबल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Inline image editing की, विच मीन्स कि जब हम किसी इमेज को WordPress एडिटर में ऐड करेंगे तो हम इस इमेज को डायरेक्टली यहीं पर एडिट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको आइकन दिखेगा क्रॉप का। जैसे ही इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर zoom, aspect ratio and rotate का बटन हमें यहाँ पे मिल जाएगा। तो हम अगर चाहें तो यहाँ पर क्रॉप कर सकते हैं इस इमेज को डायरेक्टली सिक्सटीन इंटू नाइन में, और हम यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करेंगे और हमारी इमेज डायरेक्टली यहाँ पर एडिट हो चुकी है। इसके बाद हम बात करेंगे device previews to check different screen sizes की। इसमें अगर यहाँ पर आप किसी भी पेज या पोस्ट को प्रीव्यू करके देखना चाहें कि आपकी वेबसाइट जो है वो टैबलेट या मोबाइल पे कैसे दिखेगी, तो यहाँ पर प्रीव्यू बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्टली चेक कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ चेंजेस किए गए हैं ब्लॉक्स में, कुछ शॉर्टकट्स को चेंज किया गया है और jQuery माइग्रेट लाइब्रेरी को जो है वो रिमूव कर दिया गया है। jQuery माइग्रेट लाइब्रेरी कभी-कभी ओल्ड jQuery plugins के साथ कंपेटिबिलिटी के लिए यूज़ की जाती है, विच मीन्स कि अगर आपकी थीम या आपका प्लगइन बहुत ही ओल्ड jQuery लाइब्रेरी पे डिपेंड करती है तो चांसेस हैं यहाँ पर आपकी प्लगइन या आपका थीम जो है वो ब्रेक कर सकती है। इसके बाद आप एक्सटर्नल इमेज को सिंगल क्लिक के साथ अपलोड कर सकते हैं अगर वो इमेज एडिटर में प्रेजेंट है, और डैश आइकन लाइब्रेरी में कुछ आइकन्स ऐड किए गए हैं। सो दोस्तों, ये थे WordPress 5.5 की कुछ मेजर Features एंड चेंजेस जिनको हम आने वाले टाइम में अपनी themes एंड Plugins में यूज़ कर सकते हैं। इस ट्यूटोरियल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा भी कुछ Important Links हमने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किए हैं, आप उनको चेक कर सकते हैं। दोस्तों, हम जल्दी ही फिर मिलेंगे WordPress के नए वीडियो के साथ। इस सेशन को लास्ट तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।